हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है और आज मैं आप लोगों को एक इंटरेस्टिंग Story बताने जा रहा हूं। तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। मैं आप लोगों को एक एक रूल बताऊंगा, आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी। और दोस्तों, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और दूसरे सभी वीडियोज को जरूर देखिए। यदि आप लोगों को मेरा एफर्ट अच्छा लगे तो आप कुछ रुपयों की thanks कर सकते हैं। Thanks button आपको इस वीडियो के नीचे मिल जाएगा, जो कि यूट्यूब के द्वारा प्रोवाइड किया गया है। और दोस्तों, यह बिल्कुल सिक्योर है। दोस्तों, यदि आप मेरे रेगुलर व्यूअर हैं तो महीने में कुछ ना कुछ पे कर दीजिए, चाहे फोर्टी रुपीज हो, चाहे कुछ भी हो, जितना भी अमाउंट हो। और यदि आप सक्षम नहीं हैं, एबल नहीं हैं, तो आप नहीं कीजिएगा, लेकिन यदि आपको ऊपर वाले ने दिया है तो आप थोड़े बहुत डोनेट कर सकते हैं। दोस्तों, मैं आप लोगों के लिए काफ़ी मेहनत करता हूँ। इतना बड़ा कंटेंट लिखना, फिर उसे English में ट्रांसलेट करना, वो भी आप लोगों को समझाते हुए काफ़ी चैलेंजिंग काम रहता है। तो दोस्तों, मेहनत के अनुसार यदि थोड़ी बहुत कमाई हो जाए तो इंसान को बहुत ही अच्छा लगता है। क्योंकि एजुकेशनल वीडियोज सभी लोग नहीं देखते हैं, जिनको ज़रूरत होती है वही देखते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप लोग अपने अनुसार सपोर्ट ज़रूर करेंगे। और यदि आपको कोई दिक्कत है, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें आप समझना चाहते हो, तो मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, उस पर आप मैसेज करेंगे। कॉल बहुत कम करेंगे, कॉल के लिए आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं। Now friends, it's time for us to start today's lesson. उस दिन सवेरे छह बजे मैं अपने शहर से दूसरे शहर जाने के लिए निकला। तो यह सिंपल पास्ट टेंस में है। सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर वर्ब टू और फिर ऑब्जेक्ट। निकलना के लिए आप लीव का यूज कर सकते हैं और लीव का वर्ब टू होता है लेफ्ट, और लेफ्ट का अर्थ बायां भी होता है, जैसे लेफ्ट राइट, और लीव का वर्ब टू भी होता है left, leave left left. Leave का अर्थ छुट्टी भी होता है, और लीव्स जब एस लगा देते हैं तो इसका अर्थ हो जाता है पत्ते, यानी कि लीफ का प्लूरल फॉर्म हो जाता है लीव्स। उस दिन सवेरे छह बजे, that day at six A M, यानी कि सवेरे को आप ए एम कह सकते हैं, I left my city, दूसरे शहर जाने के लिए, to go to another city. That day at 6 a.m. I left my city to go to another city. आप 6 o'clock in the morning भी लिख सकते हैं। That day at 6 o'clock in the morning I left my city to go to another city. मैं रेलवे स्टेशन पहुंचा पर देरी से पहुंचने के कारण मेरी ट्रेन निकल चुकी थी। मेरी ट्रेन निकल चुकी थी, यह काम पहले हुआ। मैं स्टेशन भी पहुंचा और ट्रेन भी निकल चुकी थी, तो यह है रिसेंट पास्ट, यानी कि यह थोड़ा पहले हुआ, अभी अभी हुआ। और ट्रेन निकल चुकी थी, यह काम थोड़ा पहले हो गया, यानी कि यह है डिस्टेंट पास्ट। तो डिस्टेंट पास्ट को दिखाने के लिए हम लोग हैड प्लस वर्ब थ्री का यूज करते हैं, यानी कि पास्ट परफेक्ट टेंस। और रिसेंट पास्ट को दिखाने के लिए हम लोग subject plus verb two plus object का यूज करते हैं, यानी कि सिंपल पास्ट टेंस। मैं रेलवे स्टेशन पहुंचा, I reached the railway station but due to my late, due to my delaying भी आप लिख सकते हैं। मेरी ट्रेन निकल चुकी थी। My train had left. I reached the railway station but due to my late my train had left. यहां पर आप एज का भी यूज कर सकते हैं। As I was late my train had left. I reached the railway station as I was late my train had left. मेरे पास 9:30 की ट्रेन के अलावा कोई चारा नहीं था। कोई चारा नहीं था यानी कि नो ऑप्शन। मेरे पास और यहां पर है था यानी कि हैड यूज करेंगे। जैसे मेरे पास एक कार थी, आई हैड अ कार, तो यहां पर लिखेंगे I had no option other than the 9:30 train. I had no option other than the 9:30 train. जैसे मान लीजिए मेरे पास पैसे लेने के अलावा और कोई चारा नहीं था। I had no option other than taking the money. मैंने सोचा कहीं नाश्ता कर लिया जाए, बहुत जोर की भूख लगी थी, मैं होटल की ओर जा रहा था। मैंने सोचा कहीं नाश्ता कर लिया जाए, तो यहां पर लिखेंगे I thought थिंक से थॉट बन जाएगा, ऑफ हैविंग ब्रेकफास्ट। इसे दोस्तों फास्ट नहीं पढ़ेंगे, फर्स्ट ब्रेकफास्ट। कहीं somewhere. I thought of having breakfast somewhere. बहुत जोर की भूख लगी थी। I was very hungry. मैं होटल की ओर जा रहा था। तो यह किस टेंस में? पास्ट कंटिन्यूअस टेंस, यानी कि वाज वर प्लस वर्ब में आईएनजी फॉर्म। की ओर की तरफ के लिए आप टूवर्ड्स का भी यूज कर सकते हैं या सीधे टू का भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर स्पेशली है कि होटल की तरफ की ओर टूवर्ड्स का आप यूज कर सकते हैं। आई, आई के साथ वॉज लगता है। I was going towards the hotel. दोस्तों इसे English में होटल पढ़ते हैं और Hindi में हम लोग होटल भी बोल देते हैं। I thought of having breakfast somewhere. I was very hungry. I was going towards the hotel. अचानक रास्ते में मेरी नजर फुटपाथ पर बैठे दो बच्चों पर पड़ी। दोस्तों नजर पड़ना को English में क्या कहते हैं? आईज फेल यानी कि फॉल से बनता है, ऑन समथिंग, यानी कि eyes fall on something. Past में है तो फॉल से फेल बन जाएगा और वर्ब थ्री यूज करना है तो फॉलन हो जाएगा। तो यहां पर लिखेंगे अचानक रास्ते में, सडनली ऑन द वे, मेरी नजर, my eyes fell, verb to use करेंगे, यहां पर है पड़ी, ऑन टू चिल्ड्रन, फुटपाथ पर बैठे, सिटिंग ऑन द फुटपाथ। दोस्तों सीटिंग और स्टैंडिंग का यूज ज्यादा होता है, जैसे वह खड़ा है, ही इज स्टैंडिंग, मैं बैठा हुआ हूं, आई एम सिटिंग, मैं बैठा था, I was sitting. Suddenly on the way my eyes fell on two children sitting on the footpath. दोनों लगभग 10 से 12 साल के रहे होंगे। बच्चों की हालत बहुत खराब हो चुकी थी। तो यहाँ पर खराब हो चुकी थी, यह एक तरह से डिस्टेंट पास्ट है, सुदूर पास्ट, थोड़ा पहले हो चुका था।
तो Hindi में भी थी रहने पर आप हैड प्लस वर्ब थ्री का यूज कर सकते हैं। जैसे मैं जा चुका था, आई हैड गोन। दोनों लगभग 10 से 12 साल के रहे होंगे। तो यहां पर लिखेंगे both of them must have been, must have been यानी कि रहे होंगे, अराउंड यानी कि लगभग 10 टू 12 इयर्स। जैसे मान लीजिए आप 30 वर्ष के जरूर होंगे, यू मस्ट बी 30, आप इस तरीके से बोल सकते हैं। Both of them must have been around 10 to 12 years. बच्चों की हालत बहुत खराब हो चुकी थी, तो यहां पर लिखेंगे the condition of the children had become very bad. दोस्तों यहां पर बिकम वर्ब थ्री है, बिकम बिकेम बिकम ही होता है। Both of them must have been around 10 to 12 years. The condition of the children had become very bad. दोस्तों वर्ब फॉर्म याद रखना काफी जरूरी है English बोलने या लिखने के लिए। तो मैं आप लोगों को कुछ वर्ब फॉर्म्स दे रहा हूं जिनका वर्ब फॉर्म्स आप लोगों को लिखना है। जैसे आप लीव का वर्ब फॉर्म बताइए, इसके अलावा आप लीड का वर्ब फॉर्म बताइए। दोस्तों इसके अलावा आप फीड का वर्ब फॉर्म बताइए, यानी कि खिलाना, खाना खिलाना। आप ड्रिंक का वर्ब फॉर्म बताइए और आप स्विम का वर्ब फॉर्म बताइए। इस तरह से आप धीरे-धीरे सीख जाएंगे। तो आप लोग अपना आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। Both of them must have been around 10 to 12 years. The condition of the children had become very bad. कमजोरी के कारण अस्थि पिंजर साफ दिखाई दे रहे थे, वे भूखे लग रहे थे। यानी कि एक तरह से दोस्तों हड्डी दिखाई दे रहे थे, हड्डियां कमजोरी के कारण, के कारण इसके लिए आप ड्यू टू का यूज कर सकते हैं, आप बिकॉज ऑफ का भी यूज कर सकते हैं। तो यहां पर लिखेंगे due to weakness the skeletons were clearly visible. Due to weakness the skeletons were clearly visible. वे भूखे लग रहे थे।
They were looking hungry. दोस्तों जनरली आईएनजी फॉर्म को नहीं लिखकर सीधे लिख देंगे दे लुक्ड वेरी हंग्री या they seem to be very hungry. जैसे यू आर लुकिंग ब्यूटीफुल की जगह आप यू लुक ब्यूटीफुल लिख सकते हैं या बोल सकते हैं। Due to weakness the skeletons were clearly visible. They looked very hungry. छोटा बच्चा बड़े को खाने के बारे में कह रहा था, बड़ा उसे चुप कराने की कोशिश कर रहा था। तो यहां पर लिखेंगे छोटा बच्चा यानी कि द यंगर चाइल्ड कह रहा था, past continuous tense, was talking, बड़े को, टू दी एल्डर, खाने के बारे में, about eating. The younger child was talking to the elder about eating. बड़ा उसे चुप कराने की कोशिश कर रहा था। The elder was trying to silence him. The younger child was talking to the elder about eating. The elder was trying to silence him. आप यहाँ पर उनके भी लिख सकते हैं। उनके जीवन को देख मेरा मन भर आया, सोचा इन्हें कुछ पैसे दे दिए जाए। तो यहाँ पर लिखेंगे सिंग देयर लाइफ, मेरा मन भर आया, आई वॉज मूव्ड। दोस्तों मूव का भी अर्थ होता है दिल पिघल जाना, दुखी महसूस करना, या फिर आप लिख सकते हैं माय हार्ट मेल्टेड, यानी कि मेरा दिल पिघल गया। सोचा इन्हें कुछ पैसे दे दिए जाए। I thought that I should give them some money.
Seeing their life, I was moved, my heart melted. I thought that I should give them some money. यानी कि मुझे लगा कि मुझे उसे कुछ पैसे दे देने चाहिए। आप इस अंदाज में भी लिख सकते हैं, या सीधे आप आई थॉट ऑफ भी लिख सकते हैं। I thought of giving them some money, इस तरीके से भी आप लिख सकते हैं। दोस्तों यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। और दोस्तों मैंने आप लोगों को सुपर थैंक्स के लिए कहा था, यानी कि थैंक्स बटन आपको इस वीडियो के नीचे मिल जाएगा, तो आप कुछ रुपयों की थैंक्स कर सकते हैं। मैं उन्हें दस रुपये देकर आगे बढ़ गया। तो यहाँ पर है रुपये देकर, कर जिसमें लगा रहेगा उसकी English पहले लिखेंगे, जैसे देकर, खाकर। और इसका स्ट्रक्चर होता है इधर वर्ब, फिर एंड, फिर वर्ब। जैसे I gave them ten rupees, फिर लिखेंगे एंड, फिर वर्ब टू, मूव्ड अहेड, यानी कि आगे बढ़ गया। I gave them ten rupees and moved ahead. तुरंत मेरे मन में एक विचार आया, कितना कंजूस हूं मैं। तो यहां पर लिखेंगे immediately a thought came to my mind that I am very stingy. Stingy का भी अर्थ होता है कंजूस या फिर माइजर। आप यहां पर सो का भी यूज कर सकते हैं, that I am so stingy. और कितना कंजूस हूं मैं, इसे आप एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में भी लिख सकते हैं, how stingy I am. दस रुपये में क्या मिलेगा, तो यहां पर लिखेंगे what will they get for rupees ten. यहां पर दोस्तों आप फोर का यूज कर सकते हैं, यानी दस रुपये में, यानी दस रुपये के लिए क्या मिलेगा, what will they get for ten rupees. जैसे मैंने इस कार को दो लाख में खरीदा, I bought this car for two lakhs. तो इस तरीके के सेंटेंस में फोर का यूज करते हैं। जैसे मैंने इस कलम को पांच रुपये में खरीदा, I bought this pen for rupees five. तो जब यहाँ पर फोर का यूज करेंगे तो यहाँ पर भी करेंगे। What will they get for rupees ten, चाय तक ढंग से न मिलेगी। तो यहाँ पर लिखेंगे दे वॉन्ट, यानी विल नॉट का शॉर्ट फॉर्म है, they will not even get tea properly, they won't even get tea properly. स्वयं पर शर्म आई, फिर वापस लौटा। I felt ashamed. Feel ashamed का अर्थ होता है शर्म महसूस करना, तो फील से फेल्ट बन जाएगा verb two. I felt ashamed and then came back, फिर वापस लौटा यानी उसी जगह। Immediately a thought came to my mind that I am so stingy. What will they get for rupees 10? They won't even get tea properly. I felt ashamed and then came back. मैंने बच्चों से कहा कुछ खाओगे? बच्चे थोड़े असमंजस में पड़े। I said to the children, कुछ खाओगे? तो इसे हम लोग अपने तरीके से लिखेंगे। Would you like to eat something? Would you like to eat something? यानी कि आप किन्हीं से रिक्वेस्ट करते हैं तो आप वुड का यूज कर सकते हैं। Would you like to have coffee? बच्चे थोड़े असमंजस में पड़े तो यहाँ पर लिखेंगे the children were a little confused. I said to the children, would you like to eat something? The children were a little confused. बेटा मैं नाश्ता करने जा रहा हूं, तुम भी कर लो। वे दोनों भूख के कारण तैयार हो गए। I said, बेटा मैं नाश्ता करने जा रहा हूं। Son, I am going to have breakfast.
तुम भी कर लो, you also have it. वे दोनों भूख के कारण तैयार हो गए। तैयार होना यानी कि आप यहाँ पर एक तरह से अग्री का भी यूज कर सकते हैं, तो दे अग्रीड। और अलग तरीके से तैयार होना जैसे कपड़े पहनना, तो आप गेट रेडी का यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे they both agreed, both of them भी लिख सकते हैं, both of them agreed because they were hungry, क्योंकि वे भूखे थे, या because of their hunger, आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं। यहाँ पर हंग्री क्या है, एडजेक्टिव है, जैसे I am intelligent, I am honest, I am hungry, और इससे नाउन क्या बनेगा, hunger. I said, son, I am going to have breakfast, you also have it. They both agreed because they were hungry. उनके कपड़े गंदे होने से होटल वाले ने डांट दिया और भगाने लगा। तो यहां पर लिखेंगे due to their dirty clothes, hotel वाले ने डांट दिया, दी होटल ऑनर, या फिर आप स्टाफ्स भी लिख सकते हैं, स्कोल्डेड, स्कोल्ड का अर्थ होता है डांटना, और स्कोल्डेड यानी कि वर्ब टू, डांट दिया, देम यानी कि उन लोगों को, उन्हें, और भगाने लगा, and started driving them away. Drive away यानी कि भगा देना, जैसे जानवरों को भगाते हैं। आप स्टार्टेड नहीं भी लिखेंगे, सीधे ड्रोव लिख देंगे, verb to drive drove driven होता है, इसे ड्राइवन नहीं ड्रीवन पढ़ते हैं। Due to their dirty clothes the hotel staffs scolded them and started driving them away. मैंने कहा भाई साहब उन्हें जो खाना है वो उन्हें दो, पैसे मैं दूंगा। होटल वाले ने आश्चर्य से मेरी ओर देखा। I said brother, उन्हें जो खाना है वो उन्हें दो, पैसे मैं दूंगा।
Whatever they want to eat, give them. I will pay you the money. Hotel वाले ने आश्चर्य से मेरी ओर देखा। तो यहां पर लिखेंगे द होटल स्टाफ्स, या आप होटेलियर भी लिख सकते हैं, यानी होटल से जुड़े हुए लोग, looked at me with surprise. The hotel staffs looked at me with surprise. I said, brother, whatever they want to eat, give them. I will pay you the money. The hotel staffs looked at me with surprise. उसकी आंखों में उसके बर्ताव के लिए शर्म साफ दिखाई दी। तो यहां पर लिखेंगे shame was clearly visible in his, या ज्यादा लोग हैं तो their eyes, उसके बर्ताव के लिए for their behavior. Shame was clearly visible in their eyes for their behavior. बच्चों ने नाश्ता, मिठाई वो लस्सी मांगी। तो यहां पर लिखेंगे the children asked for breakfast, sweets and lassi. Self service के कारण मैंने नाश्ता बच्चों को लाकर दिया। तो यहां पर लिखेंगे due to self service I brought, यानी मैंने लाया, the food to them. The children asked for breakfast, sweets and lassi. Due to self service I brought the food to them. जब बच्चे खाने लगे उनके चेहरे की खुशी कुछ निराली ही थी। तो यहां पर लिखेंगे when the children started eating, Their faces happiness was something unique. When the children started eating, their faces happiness was something unique. भगवान हमें किसी की मदद करने तभी भेजता है जब वह हमें उस काम के लायक समझता है। तो यहां पर लिखेंगे गॉड सेंड्स अस, यानी हमें भेजता है, टू हेल्प समवन, किन्हीं की मदद करने के लिए, जब ओनली व्हेन ही कंसीडर्स, यहां पर गॉड के लिए ही है इसलिए कैपिटल लेटर में लिखेंगे, अस, जब वह हमें समझता है लायक, वर्दी ऑफ दैट वर्क, उस काम के लिए। God sends us to help someone only when he considers us worthy of that work. किसी मदद को मना करना वैसा ही है जैसे भगवान के काम को मना करना। तो यहां पर लिखेंगे refusing any help is the same as refusing God's work. Refusing any help is the same as refusing God's work. आप भी किन्हीं की मदद कर सकते हैं, मेरी भी मदद कर सकते हैं। मैं एक गांव में रहता हूं, हालांकि दोस्तों काफ़ी नॉलेजेबल पर्सन हूं और मैं एक प्राइवेट स्कूल में भी पढ़ाता हूं, but my earning is not so much, so you can help me financially by giving some money, by paying some money through thanks button. आपको थैंक्स बटन इस वीडियो के नीचे मिल जाएगा, तो आप कुछ रुपये मंथ में एक बार जरूर पे कर सकते हैं। जरूर ट्राई कीजिएगा। I will always be grateful to you for this act of kindness. And friends, I will keep working hard for you and I will always bring some interesting videos for you. All right friends, thanks for watching. Have a great day.